नमस्कार में हो प्रिया विहारी न्यूज में आपका स्वागत है विहार क्याबिनेट की बैठक में आगामी पंचायत चुनाफ को लेकर महत्वपूर निर्नली आ गया है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे मुखे मंतरी नितीश कमार के अध्यक्षता में क्याबिनेट बैठक में सभी मंतरी वर्शुल माधियम से जुड़े थे इस दोरान 11 चर्णों में पंचायत चुनाफ करवाने पर मुहर लगी है पहले पंचायत चुनाफ को 10 चर्णों में करवाय जाने की चर्चा चल रही थी लेकिन क्याबिनेट की बैठक के बाद विहार में 11 चर्णों में चुनाफ कराय जाने की बाद कही गई है हालाकि 24 अगस्त को इसकी अधिसूचना जारी हो जाएगी इतना ही नहीं सरकार ने ये भी सपष्ट कर दिया है कि पंचायत चुनाफ का पहला चर्ण 27 सितंबर से पहले आयोजित कर दिया जाएगा इसके साथ ही मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने स्वधनत्रता दिवस के मौके पर 15 अगस्त को गांधी मैदान में किये गये गोशना को लेकर भी क्याबनिट बैठक में मंजूरी दे दी है महीं पंचायत चुनाफ की अगर हम बात करें तो क्याबनिट विभाग की तरफ से साजा की गई जानकारी के नुसार 24 सितंबर को पहले चरन की वोटिंग होगी, 29 सितंबर को दूसरे चरन की, 8 अक्टूबर को तीसरे चरन की, 20 अक्टूबर को चौथे चरन की, 24 अक्टूबर को पांचवे चरन की, 3 नवंबर को छटे चरन की, 15 नवंबर को सातवे चरन की, 24 नवंबर को आठवे चरन की, 29 लेकर के 24 अगस्त को अधिसूशना आना बाकी है जिसके बाद किन चरनों में किन किन जिलों के चुनाफ का आयोजन करवाया जाएगा इसको लेकर सारी स्थती साफ कर दी जाएगी आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि बिहार में पंचायत चुनाफ को लेकर तैयारिया लगातार जारी है ईवियम दूसरे राज्यों से मंगवाने का काम किया जा चुका है और ईवियम की फर्स लेवल जाच भी लगभग पूरी हो चुकी है इसके साथ ही सरकार की यही कोशिश है कि संभावित तीसरी लहर के आने से पहले ही पंचायत चुनाफ का आयोजन करवा लिया जाए इसके साथ ही राजु निर्वाचन आयोग के सावने वर्तमान समय में बाढ़ एक बढ़ी समस्या सामने आई है लेकिन सरकारी सूत्रों की माने तो बाढ़ प्रभाव इसके साथ ही हमने जैसा कि आपको पहले भी बताय था कि पंचायत चुनाफ का आयोजन इस बार चार पदो पर इवियम के बाधियम से होने वाला है तो महीं दो पदो पर बैलेट पेपर का इस्तमाल किया जाएगा यानि कि इस बार का चुनाफ पहले के चुनाफ के मुकाबले निश्पक्ष तरीके से करवाने की तयारी की जा रही है हाला कि पंचायत चुनाफ में एक शुकायत आम थी की बोगस वोटिंग और अन्य तरीके की गतिविधिया देखने को मिलती है लेकिन इस बार यही कोशिश है कि इवियम के माधियम से चुनाफ को निश्पक्ष तरीके से करवाये जाए जिसको लेकर के तयार यह तेज है हाला कि कोरोना और बाठ अभी भी सरकार के सामने में दो बड़ी चुनाथी है जिसको कैसे और किस तरीके से राचुनित वाचुनायोग पूरा करती है यह आने वाले समय में पता चलेगा इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए